गुड मॉर्निंग मेरे भाई। आज जो एक्चुअली मैं वीडियो लाने वाला हूँ ना भाई, ये थोड़ा सा मेरे channel से डिफरेंट है। I am talking about a specific channel जो कि इतना जेन्युइन channel था जो आज के टाइम पे एग्जिस्ट नहीं करता है। उस बंदे का नाम था Amit और उसके channel का नाम था nopmo India। उस लड़की की एज मेरे से कुछ कम थी, ट्वेंटी थ्री की एज में। अ, मैं ट्वेंटी फाइव का हूँ, ट्वेंटी थ्री की एज का है। मेरा जो channel स्टार्ट हुआ था ना, तो मैं एक्चुअली उसके channel पे कमेंट किया करता था कि मेरे इतने इतने डेज़ हैं, क्योंकि उसके पास जो एक्सपीरियंस था nofap का वो मेरे पास उस टाइम पे नहीं था। और मैं एक्चुअली ऐसे चैनल्स ढूंढता था जो जेन्युइन हो, जो अपनी जो सही बातें हैं उस चीज़ को बताएं। तो मैं भी वहीं से इंस्पायर होता था और मैं भी उस चीज़ पे वर्क किया कि जो भी बताओ रियल बताओ, कोई भी आलतू फालतू बातें लोगों को मत बताओ, जो एक्सपीरियंस कर रहे हो उस चीज़ को बताओ। और ऐसे ही आप सक्सेस हुए या ना हुए, कम से कम आप लोगों की लाइफ में एक सच्चा इम्पैक्ट तो डाल पाओगे ना, और वो इन वो इम्पैक्ट शायद उसकी लाइफ चेंज कर दे। तो सेम ऐसे ही एक channel था nopmo India, जो अभी नहीं है। मुझे नहीं पता उस पर्सन ने अपनी जो चैनल्स है उसकी वीडियो सारी डिलीट कर दी हैं और या प्राइवेट कर दी हैं, मैं कोई आइडिया नहीं है, वही काफ़ी टाइम से वो पर्सन ऑनलाइन नहीं है। मैंने उसकी स्टार्टिंग से लेके एंड तक सारी वीडियोस देखी थी, उसकी वीडियोस ऑडियो vlog में आती थी, मेरे को इंस्पिरेशन मिलती थी उस पर्सन से। बट आज के टाइम पे वो channel नहीं है तो कहीं ना कहीं डिमोटिवेशन भी फील होती है, क्योंकि बहुत कम इस कलयुग में ऐसे लोग हैं जो कि जेन्युइन होते हैं, जो कि जेन्युइन बातें बताते हैं। भले ही वो अपनी लाइफ में कितने भी डार्क साइड में हो या भले ही वो अपनी लाइफ में कितना गलत करते हो, लेकिन वो जो पॉजिटिव साइड है वो आपके संग share कर रहे हैं ना, और वो पॉजिटिव साइड हर कोई share नहीं करता। मतलब जब आप यहाँ पे होते हो तो आपके अंदर एक ईगो भी होता है, जब आप इस वर्ल्ड में होते हो ईगो भी होता है, और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें होती है, बट आप उन सब चीज़ों को हटा के अपना जो पॉजिटिव साइड है उसको बताते हो, जेन्युइनली तरीके से बताते हो। तो ऐसे पर्सन बहुत कम मिलते हैं। मैं एक्चुअली ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ, एक लड़का है मेरे ग्रुप में, मैं उसका नाम नहीं बताऊँगा। तो अभी अभी जस्ट दो मिनट मतलब जब मैं ये रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ वैसे ही मैंने एक्चुअली वो मेरे से एक क्वेश्चन पूछ रहा था कि प्रिंस भाई मेरे पास वाई ही नहीं है कि मैं क्यों करूँ। और ये जो वाई का जो आइडिया है ना, ये Amit ने एक्चुअली बहुत बढ़िया तरीके से निकाला था। उसने एक वाई पेज बनाता था कि कैसे कैसे हम किस किस ज़रिए से हम स्ट्रीक को लंबा बना सकते हैं, कि मेरे अंदर ये ये प्रॉब्लम्स हैं, मैं ये ये लिखूँगा और जब भी मेरे को अर्जेस आएंगी तो मैं इस पेज को देखूंगा कि मैंने जब भी ये स्ट्रीक फॉलो करना स्टार्ट किया था तो किस मोटिवेशन से किया था या किस प्रॉब्लम की वजह से किया था। तो ये उसका कॉन्सेप्ट था।
और जब उस लड़के ने आज ये बात बोली ना कि वाई पेज, तो मेरे माइंड में तुरंत, एक्चुअली उसने वाई पेज नहीं बोला था, उसने बोला था मेरे पास वाई नहीं है कि मैं क्यों करूँ। फिर मैंने उससे पूछा क्या एक channel था nopmoindia, तुमने उसको देखा है? तो उसने कहा नहीं मैंने नहीं देखा है। तो उसी समय मेरे माइंड में ये चीज़ स्टिक हुई कि स्टिक और तो उसी समय मेरे माइंड में ये चीज़ स्टक हुई कि अगर ये बंदा उसके channel पे होता तो यार ये समझ चुका होता ना कि क्यों वाई लगाना है इस चीज़ पे। और मैं एक्चुअली ये वीडियो इसलिए बना रहा हूँ कि उसके जो कॉन्सेप्ट थे ना, देखो मैं मेरी लाइफ में स्पिरिचुअलिटी को लेके आगे बढ़ा तो मेरे लिए इजी था, बट उस बंदे ने कभी स्पिरिचुअलिटी को बीच में नहीं लाया था। उसके पास स्किल थी म्यूज़िक बनाने की, उस स्किल को पे उसने वर्क किया, वो क्रिएटिव रहा और इसके ज़रिए उसने अपना जो गोल था उसको अचीव किया था। उस बंदे की स्ट्रीक ढाई साल की हुई। एक हमारे मेंबर हैं ग्रुप में काफ़ी पुराने, उनका नाम है वुल्फ। तो मेरी उनसे बात हो रही थी तो उन्होंने भी एक्चुअली एक बार यही समझा रहे थे कि जब हम क्रिएटिव होते हैं ना तो हमारी एनर्जीज वहाँ पे लगती हैं और फिर वो जो स्ट्रीक होती है वो हमारी अपने आप बनती रहती है, मतलब हमें डिस्ट्रैक्शन नहीं आता, अर्जेस नहीं आता। और मेरे को यही सेम चीज़ उस Amit में भी दिखी कि Amit की ढाई साल की जब स्ट्रीक थी तो उसके पास स्पिरिचुअलिटी लाइफ में नहीं थी। और मेरे को लगता है वो अभी बीच में जब चेजर में फंसा, जब ये channel पे उसके परेशानियाँ आई, तो वो स्पिरिचुअलिटी का एक लैकनेस थी। जब हम स्पिरिचुअल होते हैं ना तो स्पिरिचुअलिटी हमें काफ़ी कुछ सिखाती है भाई। मटीरियलिस्टिक लाइफ है ना, ये आपको हमेशा कंपटीशन में रखेगी। स्पिरिचुअल लाइफ आपको एक कामनेस देगी, पीस देगी। मेरे बहुत सारे कॉन्सेप्ट खुले हैं स्पिरिचुअलिटी से, बहुत सारे। तो मेरा जो बिलीव है, मुझे लगता है कि जब हम इस जर्नी में होते हैं ना तो देखो स्पिरिचुअल तो हम हो जाते हैं, ये तो बात पक्की है, लेकिन कभी-कभी वो स्पिरिचुअलिटी फल नहीं पाती है। जैसे जो कली है, जब तक वो फूल बनेगी तभी तो वो खुशबू देगी। अगर वो कली फूल में नहीं बदल पाई है या कभी हम उस पर अच्छे से पानी नहीं डाल पाए, कभी उसको नरिश नहीं कर पाए, तो वो वो फूल नहीं बन पाई, तो वो महक नहीं दे रही ना। सेम ब्रह्मचर्य में भी यही होता है। अगर आप स्पिरिचुअल नहीं हो तो फिर ये जो एनर्जी है, अगर ये क्रिएटिविटी में तब नहीं लगाई तो फिर ये आपको परेशान कर देगी, क्योंकि इसको डायरेक्शन चाहिए होता है। जितने हमारे साइंटिस्ट या ये बोलो जिन्होंने nofap फॉलो किया है ना, जो स्पिरिचुअल नहीं थे, तो उनकी लाइफ का एक गोल था, एक क्रिएटिविटी लेवल उनमें बहुत हाई गया। तो वो जो गोल होता था ना, वो उन्हें इंस्पायर करता था कि यार मेरे को ये चीज़ अचीव करनी है, इस वजह से मतलब इस ये एक्चुअली ये वजह भी नहीं आती थी कि इस वजह से मुझे करना है। ये ऐसा होता था कि उनके अंदर जुनून रहता था क्रिएटिविटी का, तो वो एनर्जी अपने आप वहाँ पे लगती जाती थी, उन्हें समझ ही नहीं आता था कि एनर्जी लग भी रही है कि नहीं। उनका अपने आप ये चीज़ हो जाती थी, जिसे हम कह लें nofap या ब्रह्मचर्य। तो ये चीज़ें उनमें अपने आप हो जाती थी, लेकिन जिसमें ये अपने आप नहीं हो रही हैं उसमें स्पिरिचुअलिटी की नीड होती है। प्रेमानंद महाराज जी को देखो, किसी भी आप संत को देख लो, उसमें ब्रह्मचर्य ज़रूर मिलेगा, ज़रूर मिलेगा, और वो आध्यात्मिक भी होगा। किसी भी आप संत को देखोगे ना तो उसमें ब्रह्मचर्य अपने आप होता है। वो भक्ति के रूप में जब होता है ना तो वो अच्छे आचरणों में चलता है, भक्ति करता है, ब्रह्मचर्य अपने आप आ जाता है। स्पिरिचुअलिटी, ये कुछ स्टेप होते हैं जो जब हम क्रिएटिव नहीं होते हैं तब ये चीज़ें हमें बचाती हैं। बट आने वाला जो टाइम है ना वो पूरा नास्तिक, नास्तिकों का है। मैं कह दूँ जितने भी, क्योंकि हम माइंड के लेवल पे सोच, सोचने लगे हैं, आने वाला जो टाइम है ना वो एथिस्ट का है। तो वहाँ पे क्रिएटिविटी की नीड है, और जो क्रिएटिव नहीं है उन्हें स्पिरिचुअल लाइफ की नीड है। अगर आप मुझसे बोलोगे ना इस वीडियो का पार्ट टू बनाने के लिए, मैं ज़रूर बनाऊंगा और पूरे तरीके से एक्सप्लेन करूंगा। और अगर Amit किसी बुरी सिचुएशन में चल रहा है तो भाई प्रे करो उसके लिए कि वो उस सिचुएशन से बाहर आए और फिर से अपना एक channel स्टार्ट करे, जिससे भाई लोगों को मोटिवेशन मिले, इंस्पायर होते हैं जर्नी में। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो इंस्पायर होना चाहते हैं, जिनके लाइफ में प्रॉब्लम है, लेकिन उन्हें कोई सही गाइडेंस देने वाला नहीं है भाई। भले ही मैं मानता हूँ कि हम पैसे नहीं कमाएंगे उस चीज़ से, क्या फ़र्क पड़ता है मेरे भाई पैसे से। जो अच्छे लोग कमा लिए ना इतना ही बहुत है। ये क्या किसी धन से कम है? लोगों के पास पैसे तो बहुत होते हैं पर अच्छे दोस्त नहीं खरीद पाते। ये किसी मनी से कम है क्या? तो बस ऐसे ही आगे बढ़ते रहो भाई, पॉजिटिव होते रहो और चिंता मत करना। मतलब जिस समय तुम्हें जिस चीज़ की ज़रूरत होगी ना, ऊपर वाला देता है।